हाट ट्रिक लगा पाएगी बीजेपी ये बड़ा सवाल है और चुनावी दंगल के अगर बात की जाए तो यहाँ पर भी जो छोटे दल हैं उनकी भूमिका क्या किंग मेकर के रूप में उबरेगी क्या आप पार्टी और कॉंग्रिस के बीच की रार इस वार चुनावी समर जो वहाँ पर चला उसकी बादी पलटने में कामे आप सावित होगी ये देखना होगा विनेश वोगा डुशन्द चौटाला समेत कई दिगज नेता चुरावी मैदान में जिनके खिस्मत आज EVM में कैद हो जाएगी तो पधार मंतरी ने मताताओं से रेकॉर्ड संख्या म नहीं ये भी बड़ा सवाल है साथी कॉंगर्स भाजपा के गड़ में सेन लगाने के बाद वापसी करेगी केंद्रेमंत्री मनोहरलाल ने अभी सुबह सुबह अपने फिल्म वादानिक आधिकार का इस्तमाल किया है और केंद्रेमंत्री मनोहरला ने सुबह करनाल के एक पोलिंग बूथ पर वोट डाला तो हर्याना का चुनावी दंगल जहां पर कई ऐसे एहम जो नेता है जिनकी चुनावी साक इस वक्त दाव पर है और उनकी किस्मत EVM में कहध होने वाली है हर्याना की पॉलिटिक्स इस पर हमने देखा कि काफी रोमांचक रही कई ऐसे नेता थे जिनकी किस्मत आज EVM में कहध होने वाली है वहीं जजजर में उलम्पिक पतक विचेता और भारतिये निश्वानिबाद मनु भाकर ने खार्याना विधान सभाचुनाव के लिए मद्दान किया कि हम सबके रिस्पॉंसिबिलिटी बनती है बिंग यूथ ऑफ दिस कंट्री कि हम सब अपना वोट डाले और जो भी आपकी समझदारी से आपको बेस्ट कांडिडेट लगता है पैस्ट लीडर लगता है अपने देश के लिए हम सबको उसके लिए वोट करना चाहिए कि हमारी छोटे-छोटे स्टेप्स ही हमें बड़ी उचायों तक लिखे जाएंगे चुनावी दंगल पर जया जानकारी के साथ हमारे साथ हमारे समवादाता कुमार आलोग जो है वो पानी पत से जुड़ेंगे फिर हम आगे इस बुल्टर में और भी समवादाताओं को जुड़ेंगे कुमार सूपरभात आपको पहले तो जिस पोलिंग स्टेशन पर आप है उसका जाइजा हमें दिखाई कि किस तरह से वहाँ पर लोग रही है और किस start से अपने मदा अधिकार का उनोंने इस्तामाल किया अँड़े वह देखते हैं कि चले तो इने शब्याइन की जो दावेदारी है इस पार कॉंग्रेस की तरफ से मिले दिकने कि बाद आए दिकते हैं वोट ने कि बात कुमार सुपरबाद आपको तो सवाल मेरा ये कि जिस पोलिंग बूत पर आप हैं और लोकतन तरुके इस मापर्व में एक वोट बहुत कुछ बदलने का मादा रखता है किस तरहां से लोग बढ़ चड़ कर निकल रहे हैं आज अपने समयदानिक अधिकार का इस्तुमाल करने के लिए जी यालो आता है यहांपर जो अपने पोलिंग का यहांपर प्रयोग करें वोटिंग कर रहे हैं और अभी दिन चड़ाए साथ बेस जो पोलिंग शुरू हुई है तो अभी बढ़दान की कती थोड़ी धीमी है हो सकता है कि ब्रेकफास्ट के बाद लोग आए यहांपर और ज़्यादा मातरा है मने देप दूसरी से जो दूसरी वोटिंग कर पहला है है उनों नी किया और विधायँ कि इस तरीके से एहांपर वोर्टिंग कर रहा है कि हमारी सिरफ एक ही आवाज एक ही बार हमें मिलेगा अपना कुछ भी मरलब जो हमारा उपीनियन है वो हमें व्यक्त करने के लिए तो हमें वोटिंग बिल्कुल भी नहीं मतलब ऐसे लेट गो नहीं करना चाहिए हमें इस शीश को अपना इंपोर्टिंग मान कर और ये डेखो मतलब ऐसा नहीं कि लोग क्या करते हैं कि बाहर घूमने चले गए या किसी और काम में बिजी हो गए इस नौट लैक राइट एन हमें अपनी वोटिंग को यूष करके अपने जो भी हम जो भी कैंदिडेट को वोट करना चाहते है और हम जो देना चाहिए आप नारी हैं, महिला है, महिला सुरक्षा को लेकर के कितना महिलाओं में तो बहुत ज़ादा इंपोर्टेंस है सर क्योंकि अगर हम अपनी इंडियन सोसाइटी देखे तो इसमें पैट्रियार्की है मेल डॉमिनेशन बहुत ज़ादा है चाहे वो हम अपने घर में देखे या सोसाइटी में मतलब अगर आपको कुछ भी करना है चाहे वो आपके सपने है या फिर आपको अपनी लाइफ में कुछ भी आगे करना है वो भी हमें पहले सोसाइटी को देखना पड़ा है तो ये केवल एक ऐसा मतलब हमारे पास तूल है इंस्रूमेंट है जिसको यूज करके हम अपना ओपिनियन मतलब भी दे सकते हैं बिना किसी को अर्शन के कुल्दीब बिश्नोई को भी हम अपने वोटिंग अधिकार का इस्तवाल करते हूँ यहाँ पर देख रहे हैं कुमार यहाँ पर यह देखना भी बहुत एहम हो जाएगा कि तमाम जो छोटे दलनें वो क्या किंग मेकर की भूमी का निभाप आएंगे इस बार के चुनावी समर में कि बिल्कुल आपने सही कहा देखे इंडिपेंडेंट्स का रोल बहुत जादा यहाँ पर महत्रपूर्ण हो गया है और बहुत सारे जो आप सावीत्री जिंदल की बात करें आप गोपाल कांड़ा की बात करें तो यह लोग यह लोग ऐसे कैंडिडेट हैं कि इंडिपेंड आप बताए रएक संखियाने पर मजबूति की लडाई लड़ रहे हैं उनका क्या पोजशन हो सकता है उनकर सतकार बनाने में क्या इसी योगधान सरकार बनाने में इंडिेडेंडिंट का बहुत अच्छा योगधान रहेगा और पहले से दो चार सित्टेंप जयादा यह आ पूरे अपने आप महत्रपूर्ण है और हर्याना की राज़नीत में नब्बे विदान सवाजीट जरूर है लेकिन राष्टिये पॉलिटिक्स में नेशनल पॉलिटिक्स में इसका एक अहम अस्थान रहा है आप देख सकते कि नब्बे के दार में जो बिपी सिंगी सरकार बनी थी तो चौषरी देविलाल जो की बहुत हविवेट थे हर्याना की राज़नीती में उनका महत्रपूर्ण रोल था तो हम हर्याना की चुनाओं को ये नहीं कहाएगी छोड़ा स्टेट है नब्बे स्टेट है तो उसकी महत्तक कम है हर्याना का जो चुनाओं है वो राष्ट्य परिदिस्टे पर भी अपना इंपोर्टेंस रखता है राष्ट्य पर जो पार्टी है वो भी इंपोर्टन थाती जो कॉंग्रेस है लेकिन जहां हम कॉंग्रेस और आपका गड़बंधन देखते हैं कई जगा पर यहां पर एक दुसरे के खिलाफ होती है नदर आई क्या इसका असर आप इस बार के चुनावों में पढ़ते हुए दिखते हैं कुमार आप अप अगर एनलेसिस कीजिएगा कि अगर गुलिरात का चुनाव हुआ वहाँ पर आमादी पार्टी ने अकेला चुनाव लड़ा और अच्छा खासा वोट उसने कॉंगरेस को डेंट किया गोवा में जब आमादी पार्टी चुनाव लड़ी वहाँ पर भी कॉंगरेस की सम्भावनाव को उसने डेंट किया हिमाचल में ज़्यादा कुछ वो नहीं कर पाई लेकिन हरियाना में पंजाब की अरबात पंजाब में तो सुपड़ा ही साफ कर दिया दिल्ली में सुपड़ा ही साफ कर दिया कॉंगरेस का तो राहूर गांधी ने काफी कोशिस की थी कि बात बन जाए लेकिन एक चीज़ म है कि हमारी पाटी की सरकार बन रही है उस सित्य में आमाधी पाटी के साथ इनका गटबंदन नहीं हुआ और आमाधी पाटी जो भी वोट अगर वोट शियर अपनी पाटी के ओर ले आती है तो सीजा उसका नुक्सान कॉंगरेस को होगा ये पॉलिटिकल पंजाब की यहां महिलाओं का आववाहन पुदान मंत्री हर बार करते आए कि वोटिंग प्रक्रिया में इन सबको बढ़चर कर भाग लेना चाहिए हर्याना की राजनीती को कर समझें तो युवा शक्ती कितना बड़ा रोल निभाती नदर आएगी इस पार के चुनावी दंगल की जब हम ब करता हूं उनको उजवान किया वोटर्स को पेडित किया कि वो घर से बाहर आए क्योंकि मैं गोड़गाओं में हो यह पूरा पूरा आई-टी हब है तो यहां पर जो वोटर है वो बहुत समझदार है और बहुत जागरूप है ऐसे में वोट कास करने घर से मिकले यह बहुत करें लाकों का दौरा किया था तो जाने की पूस्टिकरी को लोग चाह रहे थे कि उनको यहां पर बदलाओं चीए वोई चीत विदान समय में है बहुत यहां पर हुद्डा वोटर्स के विश्मों मिकाबला जारी है ताई चीतों पर आप देखेंगे कि युवाओं को मौक पूस्ते जैसा है कि मैं आपको बताओ रहा हूं नर्भीर सिंग जो पिछली सरकार में मंत्री भी रहे थे उन्होंने भी पूरी एंडी चोटी का जोर नगारा रहता है विने शोगाट इस बार मेहदान पर उनकी आपोनेंट जो है वो सांगबान है साथ ही साथ है गुलगा जैसा हमारे सीनियर रिपोर्टर कुमारालोग बता रहे थी कि और कॉन्विडेंट के होते कहीं ना कहीं नुक्तान ना खा जाए ऐसे में उनको यहां पर समल कर रहना होगा वहीं भार्सी जनता पार्टी जानती है कि उन्होंने पिछले 10 साल में क्या क्या किस तरह से उन्हो सब्सक्राइब बताने के कोशिव करें कि जो सर्कार बनेगी वह विकास के पैरामीटर पर बनेगी प्रदेश में चांसी हो प्रदेश में सारा काम है रोजगार है जो भी आपके युवा है उनको लेकर के यानि आप बिल्कुल एक पर उपना चाहूंगे लुकेश और आप पूपेंदर सिंग हुड़ा अगर इस पुरज़ चुनावी दंगल को देखे किस तरहां से क्यूंकि आप कॉंग्रेश लगातार कितने सालों से कवर करते आये इतने वरिष्ट है पूपेंदर सिंग हुड़ा कितने बड़े गेम-चेंजर साबित होने वाले हैं इस पार द पूरा कावान भुपेंदर सिंग घुट्डा को दिया है और कहा ये जा रहा है कि 90 सीटों में से 72 सीटे भुपेंदर सिंग घुट्डा के लोगों को मिला है और यहाँ पर सेल्जा भी साइड लाइन है और सुर्जे वाला भी साइड लाइन है अगर उपर से देखा जाए तो तो हुट्डा के चलिये और कॉंग्रेस का नितित्रू है वो मान के चल रहा है कि हुट्डा को हमने पूरा कमान दिया है तो हुट्डा कॉंग्रेस तो सत्ता पर चल रहा है और उसका खाम्याजा अब उसको भूगतना पड़ रहा है यानि कि कॉंग्रस की स्थिति वहां पर खराब है क्यूंकि और भी कंडिड़ेट थे और भी जो जबीनी कारता थे वो अच्छे कंडिड़ेट हो सकते थे लेकिन वहां पर कॉंग्रस ने घुटा के कह पर चल रही है जिस तरीके से राजनितिक पर्तित्ता चल रही है सीम की कुर्सी को लेकर के पहले तो उनने विदान सबाच राटनी के लिए बोला था लेकिन बात में उन्हें रोका गया तो अब वो ज़्यादा से ज़्यादा दवाब बनाने के पुशिश कर रही है पर सो और उनने सोनिया गानी से भी मुलकात किया मुलकात में क्या बात हुई है वो तो सोनिया गानी और उनको ही पता होगा लेकिन एक चीज चीज जरूर है कि कॉंगरेस के अंदर जो हुटा है अभी भुपेंदर सी हुटा वो एक तरह से अखंड उनका मतलब आप कहें कि प्र सभा में सांचत भी रह चुके हैं अच्छा फिर कई उसमें ऐसे जो राजसभा के भी हैं लेकिन फिर भी विधाईकी का चुनाव लड़ना है क्यों क्योंकि कहीं ना कहीं वो जो राजजितिक महत्व कांक्षा है खुर्सी पर काबिज होने की वो बहुत जादा है अगर हम दे गुष्णा से पहले ही कॉफर्स नी यकुस्ता कर दिधी कोउगर्स साब-- typ का सब्सक्राइब कर दिया था कि चाहे अप राजसभा की ईया क्यों क्यों, लोकसभा के इयो, विधान सब्सक्रेक चुनाव को नहीं रड़ना है लेकिन बात मीमारी gepharud की खुर्याम कहा कि मैं वोट डाला है क्या कुछ कह रहे हैं हूं आई सुनते हैं वोट जरूर पोल करें सो प्रसेंट मतदान हो